नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीयजनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्कार, मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया। मित्रों, आज हम आपके लिए गणेश चतुर्थी का जो पर्व आने वाला है उसके बारे में जानकारी देंगे कि दो गणेश चतुर्थी का जो पर्व है किस तारीख को पड़ रहा है और कब हमें गणेश जी की स्थापना करना चाहिए, उस मुहूर्त के बारे में जानकारी देंगे। कुछ संक्षिप्त में पूजन विधि व कुछ सावधानियाँ के बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। तो मित्रों, इस वर्ष जो है 2019 में गणेश चतुर्थी का जो त्यौहार है वो 2 सितंबर दिन सोमवार को मनाया जाएगा। चतुर्थी का इस दिन प्रारंभ जो है वो चार बज के छप्पन मिनट से, यानी 2 सितंबर को चार बज के छप्पन मिनट से प्रारंभ होगा, जो जिसकी समाप्ति 3 सितंबर को रात्रि एक बजकर के तिरपन मिनट पर चतुर्थी का जो समापन होगा। गणेश चतुर्थी भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। मान्यता है कि गणेश जी के जन्म भाद्रपद शुक्ल पक्ष चतुर्थी को मध्याह्न काल में सोमवार स्वाति नक्षत्र एवं सिंह लग्न में हुआ था, इसलिए यह चतुर्थी मुख्य रूप से गणेश चतुर्थी या विनायक चतुर्थी कहलाती है। यह कलंक चतुर्थी के नाम से भी प्रसिद्ध है और लोक परंपरा के अनुसार इसे डंडा चौथ भी कहा जाता है। गणेश चतुर्थी का जो मुहूर्त है इस पर्व में मध्याह्न के समय मौजूद मध्याह्न व्यापिनी चतुर्थी ली जाती है। इस दिन रविवार या मंगलवार हो तो यह महाचतुर्थी हो जाती है। इस वर्ष 2019 में गणेश चतुर्थी का जो मुहूर्त है 2 सितंबर को ग्यारह बजकर के चार मिनट से, यानी मध्याह्न ग्यारह बज के चार मिनट से दोपहर एक बजकर के सैंतीस मिनट तक रहेगा, यानी इसकी कुल अवधि रहेगी दो घंटे बत्तीस मिनट। इस समय ऐसी मान्यता है कि चंद्रमा के दर्शन नहीं करना चाहिए, तो किस समय से किस समय तक चंद्र दर्शन हमें नहीं करना चाहिए वह समय भी आप नोट कर लें। आठ बजकर के चौवन मिनट से रात्रि नौ बजकर के तीन मिनट तक हमें चंद्र दर्शन नहीं करना चाहिए। गणेश चतुर्थी की पूजा, व्रत व पूजन विधि संक्षिप्त रूप से हम आपको बताते हैं। जो व्यक्ति भगवान गणेश को अपने घर में स्थापित करना चाहता है, उसे प्रातः स्नान आदि करने के पश्चात सोने, तावे या मिट्टी जी की गणेश की प्रतिमा उसे एक पाटे पर रखना चाहिए। एक कोरे कलश में जल भरकर उसके मुंह पर कोरा वस्त्र बांधकर उसके ऊपर गणेश जी को विराजमान करें। गणेश जी को सिंदूर व दूर्वा अर्पित करके 21 लड्डुओं का भोग लगाएं। इसमें 5 लड्डू गणेश जी को अर्पित करें, शेष लड्डू गरीबों को या ब्राह्मणों को बांट दें। सायंकाल के समय गणेश जी का पूजन करना चाहिए। गणेश चतुर्थी की कथा, गणेश चालीसा व आरती पढ़ने के बाद अपनी दृष्टि को नीचे रखते हुए चंद्रमा को अर्घ देना चाहिए। इस दिन गणेश जी के सिद्धि विनायक रूप की पूजा व व्रत किया जाता है। विशेष क्या है इसमें? मान्यता है कि इस दिन चंद्रमा का दर्शन नहीं करना चाहिए, वरना कलंक का भागी भी होना पड़ता है। अगर भूल से चंद्रमा का दर्शन हो जाए तो उस दिन आपको चंद्रमा के लिए नीचे देखते हुए ओम सोम सोमाय नमः का जाप करते हुए उसको कच्चे दूध का अर्घ देना चाहिए। ध्यान रहे कि तुलसी के पत्ते गणेश पूजा में इस्तेमाल नहीं होते हैं। तुलसी को छोड़कर बाकी सब पत्र पुष्प गणेश जी को प्रिय हैं। गणेश पूजन में गणेश जी की एक परिक्रमा करने का विधान है। मतांतर से गणेश जी की 3 परिक्रमा की भी की जाती है। तो इस प्रकार से आप अपने घर में इस शुभ मुहूर्त में भगवान गणेश को ला करके पवित्रीकरण से लेकर के रक्षा विधान तक के मंत्र पढ़ कर के और आप गणेश जी का स्वस्ति वाचन करते हुए आप भगवान गणेश की प्रतिमा का वहाँ पर आप उन्हें स्थापित करें और नित्य जो है सुबह शाम उनकी आरती करें, प्रसाद बांटें लोगों को। यह आप नित्य क्रिया करें तो निश्चित रूप से भगवान गणेश को विघ्नहर्ता बुद्धिदाता कहा गया है। तो हर प्रकार के विघ्नों के हरने वाले हैं भगवान गणेश। दुख दारिद्र्य दूर करते हैं, लक्ष्मी की प्राप्ति होती है, किसी भी प्रकार की समस्या हो तो उसे वो दूर करते हैं। प्रथम पूज्य भगवान गणेश को माना गया है, तो इसलिए भगवान गणेश की पूजा अर्चना से आपके घर में आए सभी संकटों का विनाश होगा। तो आशा है मित्रों आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा होगा, यह जानकारी हमने आपको दी। यदि आपको अच्छी लगी है और आप अपने इष्ट मित्रों को चाहते हैं कि उनको भी यह जानकारी प्राप्त हो तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें। और आप लोगों ने यदि अभी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इसी प्रकार अपना स्नेह और प्यार हमें देते रहें। इन्हीं कामनाओं के साथ में कि आपका दिन मंगलमय हो, आप लोग खुश रहें, मस्त रहें। माँ गायत्री की असीम कृपा व भगवान गणेश की असीम कृपा आप लोगों के जीवन पर इसी प्रकार बनी रहे। गणेश चतुर्थी की आप लोगों के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। इन्हीं बातों के साथ हम अपनी बात को समाप्त करते हैं। नमस्कार, ओम शांति।